जय माता जी एवरीवन। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नमस्तस्यै नमो नमः। नमस्तस्यै नमो नमः। इस श्लोक का अर्थ है, जो देवी सब प्राणियों में शक्ति रूप में स्थित है, उनको नमस्कार नमस्कार, बारंबार नमस्कार है।
Teacher and today we are going to learn chapter number 2 from LearnWell. So take out your LearnWell in chapter number 2. But before we start our chapter, we have to learn some new words which is help us to learn our chapter easily. So here are some new words. First one is plant. Plant तो आपको पता ही है, प्लांट्स में बहुत सारे प्लांट्स आते हैं, रोज़ प्लांट, जैस्मिन प्लांट। उसको जो पौधा होता है उसको हम क्या कहते हैं, plant. Then after tree, mango tree, banyan tree. Then after shrubs, S H R U B S, shrubs. Then after herbs, H E R B S, herbs मतलब छोटा सा plant. Then after climbers, C L I M B E R S, climbers. Climbers मतलब ऐसा प्लांट कि जो कहाँ, जिसको क्लाइंब करने की ज़रूरत पड़ती है, मतलब जिसको खड़े रहने के लिए, स्टैंड करने के लिए किसी की सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। देन आफ्टर क्रीपर्स, जो ग्राउंड में ग्रो होते हैं, creepers, C R double E P E R S, creepers. Then after roots, R double O T S, roots, जो ग्राउंड के अंदर होते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं। Stem, S T E M, stem.
Then after leaves, L E A V E S, मतलब कि पत्ते जो पेड़ पे होते हैं। Then after flowers, F L O W E R S, flowers. Then after fruits, F R U I T S, fruits. Then after shapes, S H A P E S, shapes मतलब डिफरेंट काइंड ऑफ शेप्स होते हैं। देखो लीव्स, अगर कोई भी ट्री हो उसके लीव्स हो तो वो डिफरेंट डिफरेंट शेप के होते हैं। Then after sizes, different size भी होती है, किसी के छोटे किसी के बड़े। S I Z E S, sizes. Then after branches, B R A N C H E S, branches मतलब डालियाँ। Then after second one line में woody, W double O D Y, woody. Woody का मतलब होता है कि जो लकड़ी का बना हुआ होता है वैसा। Then after trunk, T R U N K, trunk. Trunk आपको पता ही है, जो ट्री होता है उसके नीचे जो ब्राउन कलर का होता है उसको हम कहते हैं trunk. Then after soft, S O F T, जो सॉफ्ट होता है, हार्ड नहीं होता है। जैसे कि कई पौधे होते हैं वो उसके स्टेम सॉफ्ट होते हैं, उसके जो ट्रंक होता है वो सॉफ्ट होता है, जिसको हम इजीली प्रेस कर सकते हैं या फिर इजीली तोड़ सकते हैं। Then after support, S U double P O R T, support मतलब किसी के सपोर्ट की ज़रूरत पड़ना, किसी की ज़रूरत पड़ना। Then after soil, S O I L, soil मिट्टी। Then after different, D I double F E R E N T, different. Different मतलब अलग अलग टाइप के। Then after seeds, S double E D S, seeds. छोटा सा जो दाना होता है सीड होता है, फिर उसमें से प्लांट ग्रो होता है, उसमें सैपलिंग्स होता है, फिर उसमें से प्लांट्स होता है, तो जो छोटा होता है साइज में दाना उसको कहते हैं seeds. Then after fleshy, F L E S H Y, fleshy.
फ्लैशी का मतलब होता है कोई भी फ्रूट होता है उसके अंदर का जो पार्ट होता है, इसकी वजह से हम फ्रूट को फ्लैशी कहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि बनाना है तो बनाना के अंदर जो येलो बनाना बाहर होता है, फिर उसका छिलका निकालते हैं, अंदर से जो वाइट बनाना निकलता है वो फ्लैशी होता है। क्यों? क्योंकि उसमें फ्लैश होता है। Then after juicy, J U I C Y, juicy, जिस जो भी फ्रूट का हम जूस निकालते हैं, जैसे कि orange. Then after sunlight, S U N L I G H T, sunlight मतलब रोज सुबह जब सूरज आता है और उसकी जो लाइट होती है उसको कहते हैं सनलाइट। फिर important, I M P O R T A N T, important मतलब कि कुछ खास होता है, ज़रूरी होता है वैसा। Then after nutrients, N U T R I E N T S, nutrients मतलब कि जो विटामिन्स होते हैं, प्रोटीन्स होता है, ये सारे न्यूट्रिएंट्स हैं वो हम फूड में से मिलते हैं। Then after absorb, A B S O R B, absorb मतलब कि सोख लेना। आपको पता है कि जब भी फर्श पे कभी भी पानी गिरता है तो हम उस पर कॉटन क्लॉथ्स रख देते तो कॉटन क्लॉथ्स है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, सोख लेता है, उसको कहते हैं absorb. And last one, one kind of fruit है वो pumpkin, P U M P K I N, pumpkin. Done. यहाँ पे हमारे हार्डवर्ड्स ख़त्म हो जाते हैं। इतने हार्डवर्ड्स है वो आपको अच्छे से लर्न करने हैं एंड आपकी EVS की बुक में लिख लेने हैं। So here is our chapter number two, plants around us. मतलब हमारे आजू बाजू में जो भी प्लांट्स होते हैं आज हमें उसके बारे में पढ़ना है और हम कैसे पढ़ेंगे, छोटे छोटे वीडियोस देख के। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वेयर प्लांट्स ग्रो, प्लांट्स कहाँ पे ग्रो होते हैं, मतलब कौन कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे प्लांट्स ग्रो हो सकते हैं। तो एक तो है लैंड, वो ज़मीन पे ग्रो होते हैं। फिर माउंटेन्स, माउंटेन्स में भी ट्री ग्रो हो सकता है, प्लांट ग्रो हो सकते हैं। Then after on the rocks, बड़े बड़े जो पत्थर होते हैं वहाँ पे भी ग्रो हो सकते हैं।
Then after climbers, कुछ ऐसे क्लाइंबर्स होते हैं जो किसी का सपोर्ट लेके, वॉल का सपोर्ट लेके या फिर दूसरे ट्री का सपोर्ट लेके ग्रो होते हैं। एंड लास्ट टू है हॉट एंड कोल्ड प्लेसेस, जो कई जगह ऐसी होती है जैसे हॉट होती है, डेजर्ट, डेजर्ट में भी प्लांट ग्रो होते हैं। एंड कोल्ड प्लेसेस, जो प्लेसेस ठंडे होते हैं जहाँ पे बर्फ़ गिरती है वहाँ पे भी प्लांट्स ग्रो होते हैं। तो अब हमें पता है कि प्लांट्स कौन कौन सी जगह पे ग्रो हो सकते हैं, बहुत सारी जगह पे grow. So our topic is types of plants. कितने टाइप्स के प्लांट्स होते हैं वो हमें टर्न बाय टर्न सबके बारे में पढ़ना है। हमारे पास बहुत सारे टाइप्स ऑफ प्लांट्स हैं, लाइक फर्स्ट वन है trees, shrubs, herbs, climbers and creepers. Types of plants, उसमें जो बिग एंड स्ट्रॉन्ग होते हैं, जो बिग भी होते हैं एंड स्ट्रॉन्ग भी होते हैं, वैसे उसको कहते हैं ट्री। तो ट्री के एग्जाम्पल है coconut tree, apple tree, banyan tree, Ashoka tree and साथ में और भी एग्जाम्पल है, गैस करो कौन से हैं। Gulmohar tree, mango tree and neem tree. Very big plants are called trees. आपको ये पता है कि जो सबसे बड़े होते हैं, बिग होते हैं प्लांट्स, उसको हम क्या कहते हैं? ट्री कहते हैं। आपने उसके एग्जाम्पल देखे, they are tall, strong and have many branches. आपने वो भी देखा कि जो ट्री होते हैं वो कैसे होते हैं? टॉल, स्ट्रॉन्ग भी होते हैं और उसमें बहुत सारे ब्रांचेस होती है एंड बहुत सारे लीव्स होते हैं और उसमें थिक वुडी ब्राउन स्टेम होता है, जो आपको ये नीचे ब्राउन कलर का दिख रहा है ना, वैसे thick woody and brown stem होता है जिसको हम कहते हैं trunk. They live for many years. वो कितने साल के लिए जीते हैं? बहुत सारे सालों के लिए जीते हैं। कोई कोई ट्री तो सौ साल के होते हैं, तो वो बहुत सारे साल के लिए लीव कर सकते हैं, जी सकते हैं, ग्रो होके बड़े हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है श्रब्स, जो कि स्मॉल होता है बट स्ट्रॉन्ग होता है और उसके एग्जाम्पल है रोज, सनफ्लावर एंड हिबिस्कस। आपको पता है shrubs have thin woody stems. Shrubs के जो स्टेम होते हैं वो कैसे होते हैं? थीन मतलब पतले होते हैं। Most of the shrubs live for a few years. जो श्रब्स होते हैं वो सिर्फ फ्यू ईयर्स, थोड़े ईयर्स के लिए, थोड़े सालों के लिए जी सकते हैं।
और एग्जाम्पल तो आपने ऑलरेडी देख लिए है उसके, रोज, सनफ्लावर एंड हिबिस्कस, और हाँ jasmine plant also. Now third one is herbs, जो कि स्मॉल बट वीक होता है, और उसके एग्जाम्पल है मिंट, कोरिएंडर, बेसिल। आपको पता है चिल्ड्रन, जो हर्ब्स होते हैं, हर्ब्स हैव सॉफ्ट स्टेम्स. उसके जो स्टेम्स होते हैं, उसकी जो डालियाँ होती है ना, वो बहुत सॉफ्ट होती है, जिसको हम आसानी से तोड़ पाते हैं एंड खा पाते हैं। जैसे कि तुलसी प्लांट है हमारे घर पे, स्पिनच है, अ, वो सारे उसके जो लीव्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं और उसके स्टेम भी सॉफ्ट होते हैं। कोरिएंडर ऑल्सो। तो हम क्या करते हैं, उसको आराम से खा सकते हैं, तुलसी तोड़ के उसको आराम से खा सकते हैं। एंड मोस्ट ऑफ जो हर्ब्स होते हैं उसका यूज़ मेडिसिन बनाने के लिए बहुत ज़्यादा होता है, जैसे कि बेसिल, मिंट, फिर, अ, अ, तुलसी प्लांट, उसका भी मेडिसिन बनाने के लिए यूज़ होता है। They live for only few months, वो थोड़े साल के लिए ही जी सकते हैं, सॉरी वो थोड़े मंथ के लिए ही जी सकते हैं, फिर वो अपने आप ड्राइड अप हो जाते हैं, सूख जाते हैं। फिर फोर्थ वन है climbers need support to stand. Climbers को स्टैंड करने के लिए किसी के सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, और उसके एग्जाम्पल है, यस गेस करो कौन कौन से है उसके example, grapes, green peas and money plant. And do you know children, जो क्लाइंबर्स होते हैं उसके भी स्टेम होते हैं वो बहुत वीक होते हैं, ऐसे वीक होते हैं कि वो अपने आप से स्टैंड नहीं कर पाते, अपने आप ट्री की तरह खड़े नहीं हो पाते, ग्रो नहीं कर पाते। तो वो क्या करते हैं, अपने बाजू में किसी का सपोर्ट लेके ग्रो होते हैं। जैसे कि अगर वॉल हो तो उसका सपोर्ट ले लेते हैं, अगर लकड़ी हो तो उसका सपोर्ट ले लेते हैं, उसके बाजू में जो भी चीज़ हो उसका सपोर्ट ले लेते हैं, अगर ट्री हो तो उसका सपोर्ट ले लेते हैं और फिर वो ग्रो होते हैं। मोस्ट ऑफ आपके घर में ये मनी प्लांट तो होता ही है, अ, सबके घर में शायद से मनी प्लांट होता है, तो आप उसको देखोगे ना तो उसका भी ऐसा है, वो किसी का सपोर्ट लेके ग्रो होती है। Okay, now last one type is creepers, जिसको ग्रो होने के लिए ग्राउंड की ज़रूरत पड़ती है और जिसको हम क्या कहते हैं, ग्रो अलोंग द ग्राउंड, जो ग्राउंड में ग्रो होते हैं वैसे प्लांट्स होते हैं। उसके एग्जाम्पल है पंपकिन एंड गोर्ड, जैसे कि बीटर गोर्ड, बोटल गोर्ड, वैसे सारे जो कॉट वाले वेजिटेबल्स आते हैं वो सारे इसके एग्जाम्पल है, वो ग्राउंड में ग्रो होते हैं।
Now our topic is parts of a plant. जो प्लांट होता है उसके पार्ट कौन-कौन से होते हैं? तो हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे पार्ट है, like flower, fruit, branch, stem, leaf and जो अंडरग्राउंड होते हैं वो है रूट्स। अ, पहले है रूट्स जो अंडरग्राउंड होता है, ज़मीन, ज़मीन के अंदर होते हैं। फिर उसके ऊपर आएगा स्टेम, जो ब्राउन कलर का वुडी स्टेम होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, वो स्टेम। फिर ब्रांच, डालिया, फिर फ्रूट, वो तो हमें पता ही है। Then flower, flower and leaf, leaves, या लीफ या लीव्स, अगर एक है तो लीफ और अगर ज़्यादा है तो लीव्स। सो ये थे हमारे सारे पार्ट्स ऑफ अ प्लांट। अब ये सारे जो हमारे पार्ट्स ऑफ अ प्लांट है वो कैसे वर्क करते हैं, मतलब क्या वर्क करते हैं ट्री के लिए या फिर प्लांट के लिए, हमें वो सीखना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं रूट से। ये रूट्स है उसका काम क्या होता है? So roots hold the plant in the soil. Root क्या करता है, प्लांट को ज़मीन में, मिट्टी में, अ, जकड़ के रखता है। They also absorb water and nutrients from the soil. वो दूसरा क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स जो यहाँ पे नीचे वो मिट्टी के अंदर होते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, तो वो मिट्टी में से वाटर एंड दूसरा जो न्यूट्रिएंट्स होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, अपने पास रख लेता है स्टोर करके। सो रूट्स का काम आपको पता चल गया, वो न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर को एब्जॉर्ब करता है और दूसरा क्या करता है, नीचे से प्लांट को पकड़ के रखता है ताकि हमारा प्लांट है या फिर ट्री है वो गिर ना जाए। Then after है ये ब्राउन कलर का stem. Stem carries food and water to all the parts of the plant. ये स्टेम, ये जो स्टेम है वो क्या करता है, वाटर एंड, uh, फूड को ऊपर तक हर एक ब्रांचेस तक, लीव्स तक पहुंचाता है। फिर है लीफ, लीव्स अगर एक है तो लीफ है, अगर बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो वो लीव्स। उसका काम क्या है, सो लीव्स मेक, ये जो ग्रीन कलर के लीव्स है ना, वो leaves make food for the plant. वो प्लांट के लिए फूड बनाते हैं, वैसा वाला फूड नहीं जो घर पे मम्मा हमारे लिए बनाती है, जो प्लांट को ज़रूरत पड़ती है, प्लांट को बढ़ने के लिए या फिर ट्री को बढ़ने के लिए जिसकी ज़रूरत पड़ती है वैसा वाला, वो कौन बनाता है, leaves. And different plants have different size of, um, Shapes, sorry, different plants have different sizes and shapes of leaves. बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं उसके डिफरेंट साइजेस होते हैं लीव्स के एंड डिफरेंट शेप्स होते हैं। जैसे कि ये वाला है वो छोटा है और ये वाला है वो बड़ा है, बिग एंड स्मॉल हो सकते हैं। ये वाला है उसका शेप अलग है और ये वाला है वो उसका शेप भी अलग है, तो उसके डिफरेंट शेप्स भी हो सकते हैं एंड उसके डिफरेंट साइजेस भी हो सकती है। देन आफ्टर फ्लावर, मोस्ट, ये पिंक कलर का जो आपको दिख रहा है ना वो most plants bear flowers. Most of plants ऐसे होते हैं जिसके अंदर फ्लावर्स होते हैं। फिर क्या होता है, flowers are of many colour, shapes and sizes. Flowers होते हैं वो बहुत सारे कलर के भी हो सकते हैं। Flowers are of many colours, shapes and sizes. Flowers के बहुत सारे कलर हो सकते हैं, बहुत सारे शेप्स हो सकते हैं एंड बहुत सारी साइजेस भी हो सकती हैं। दे प्रोड्यूस सीड्स और फ्रूट्स। वो क्या करते हैं, या तो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं या फिर फ्रूट्स प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि अगर आप देखा जाए तो जो पोमोग्रेनेट का ट्री होता है उसमें पहले क्या आता है, रेड कलर का फ्लावर आता है, फिर वो फ्लावर है वो आ, क्या हो जाता है, फ्लावर में से ट्रांसफॉर्म होके उसमें से फ्रूट बन जाता है, वो चेंज होके फ्रूट बन जाता है। तो वैसे बहुत सारे ऐसे ट्री है जिसमें पहले फ्लावर आते हैं, फिर फ्लावर में से क्या बनेगा, फ्रूट बनेगा, फिर फ्लावर होगा उसमें से सीड बनेगा। वो सीड को अगर आप ग्रो करोगे तो उसमें से वही सेम टू सेम आप ट्री ग्रो कर सकते हो या फिर प्लांट ग्रो कर सकते हो। तो बहुत सारे अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ तो तुलसी प्लांट, तुलसी प्लांट में हम जिसको गुजराती में कहते हैं मांजर, उसके जो सीड होते हैं वो अगर आप उसको निकाल लोगे ना उसमें से और फिर कहीं और ग्रो कर दोगे तो उसमें से दूस-, दूसरी तुलसी हो जाएगी। और अगर आपको फ्रूट में देखना है तो प्रोमोग्रेनेट, पोमोग्रेनेट में पहले रेड कलर का फ्लावर होगा, फिर उसमें से हमें क्या मिलता है, पोमोग्रेनेट मिलता है। And last one, fruits. Some flowers change into fruits. जैसे कि मैंने अभी बताया कि पोमोग्रेनेट में रेड कलर का फ्लावर होता है वो फ्रूट में चेंज होता है, हमें फ्रूट मिलता है। फ्रूट्स प्रोवाइड कवरिंग, ये अंदर जो ब्लैक कलर के सीड होते हैं ना उसको कवर कर लेता है और वो हमें खाने के लिए एक फ्रूट बना के दे देता है।
They are mostly fleshy, juicy and sweet. वो मोस्ट ऑफ कैसे होते हैं? फ्लैशी होते हैं। फ्लैशी का मतलब होता है कि ऐसा पार्ट जिसको हम अच्छे से खा सकते हैं। लाइक चीकू ले लो तो चीकू के अंदर जो ब्लैक कलर के सीड होते हैं आप उसको फेंक देते हो, या फिर आपको ग्रो करो तो उसमें से चीकू का ट्री हो सकता है। तो उसके बाहर का जो फ्लैशी पार्ट है, जो ऐसा पार्ट है जिसको हम खा सकते हैं, उसको हम फ्लैशी पार्ट कहते हैं। अंदर सीड होते हैं तो सीड को कवर करके ऊपर फ्लैशी पार्ट बन जाता है जिसको हम खाते हैं। वैसे ही ऑरेंज में होता है, वैसे ही वाटरमेलन में होता है। डन। अब आपको पता चल गया कि पार्ट्स ऑफ अ प्लांट कौन से हैं और सारे जो पार्ट्स ऑफ प्लांट है उनका वर्क क्या है, वो ट्री के लिए या फिर प्लांट के लिए क्या काम करते हैं, हमें फ्रूट्स कैसे मिलते हैं, फ्लावर कैसे मिलते हैं, लीव्स की डिफरेंट डिफरेंट साइज होती है, डिफरेंट डिफरेंट शेप होते हैं, ब्रांचेस कुछ वीक होती है, कुछ स्ट्रॉन्ग होती है, और सबसे स्ट्रॉन्ग क्या होता है, स्टेम, जो पूरे ट्री के सारे पार्ट को एक साथ ज्वाइन करके रखता है और उससे आ, और इन सबको अच्छे से ऊपर स्टैंड रहने के लिए सपोर्ट कौन देता है, हमारे रूट्स। रूट्स है वो ऊपर वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स पहुंचाते हैं, इसकी वजह से ट्री ऊपर ग्रो होता है। और नीचे रूट्स का काम क्या है, ट्री को नीचे से जकड़ के रखना, अच्छे से पकड़ के रखना ताकि वो गिर ना जाए जब कोई नेचुरल डिजास्टर आए या फिर कुछ ऐसा हो कि जिसकी वजह से ट्री गिर सकता है। ये सारी चीज़ों की वजह से, सॉरी, ये सारी चीज़ें हो सकती है। तो इन सबसे प्रोटेक्शन कौन देता है ट्री को, रूट्स देते हैं, वो नीचे जकड़ के रखते हैं। फिर स्टेम होता है, वो इन सारी चीज़ों को अच्छे से पकड़ के रखता है। तो अब आपको पता चल गया पार्ट्स ऑफ अ प्लांट। मैं फिर से एक बार नाम दे देती हूँ सारे, flower, fruit, branch, stem, roots and leaf. So do you know children, एक प्लांट है वो कैसे ग्रो होता है और किसमें से ग्रो होता है? So most plants grow from seeds. बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं, मोस्ट ऑफ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो किससे ग्रो होते हैं, सीड्स से। मतलब ये जो छोटे छोटे दाने होते हैं ना, उससे ग्रो होते हैं। अभी हमने एक ये प्लांट लिया है, ये वाला जो प्लांट है वो ग्रो होता है, तो उसको ग्रो होने के लिए, बढ़ने के लिए, जो छोटा होता है उसमें से बड़े होने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है? How plants grow, मतलब प्लांट्स कैसे ग्रो होते हैं, तो उसको ज़रूरत पड़ती है सन, सनलाइट की, एयर, हवा की ज़रूरत पड़ती है, वाटर पानी की ज़रूरत पड़ती है एंड सॉइल विथ न्यूट्रिएंट्स मिट्टी की ज़रूरत पड़ती है। जो मिट्टी में क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं बहुत सारे, जो हमारे प्लांट को बढ़ने में हेल्प करते हैं। तो अगर कोई प्लांट आपको ग्रो करना है तो आप क्या करोगे, या तो सीड लेके आओगे, फिर उसको इसके अंदर पॉट के अंदर प्लांट कर दोगे तो थोड़े दिनों में ऐसा प्लांट हो जाएगा। बट उसको ज़रूरत कौन कौन सी चीज़ों की पड़ेगी, sun, air, water and soil with nutrients. ये चार चीज़ें अगर अच्छे से आप अपने प्लांट को दोगे, सीड को दोगे, तो आपके घर पे भी अगर आप प्लांट ग्रो करोगे तो वो अच्छे से ग्रो हो जाएगा, अच्छे से बड़ा होगा। Okay,
Now page in page number 89 पे कुछ एक्सरसाइज है लेटेस्ट प्रैक्टिस की। उसमें फर्स्ट वन है मैच the following. जो नीचे हमें कुछ पिक्चर्स दिए हैं और सामने नाम दिए हैं, उन दोनों को मैच करना है। तो फर्स्ट वन पिक्चर किसका है? क्लाइंबर, ट्री, श्रब, हर्ब की क्रीपर। आपको किसका दिख रहा है? यस, बड़ा सा ट्री है। तो फर्स्ट वन को आपको मैच करना है बी के साथ। Then after rose plant, आप सबको पता है रोज प्लांट है वो श्रब का एग्जाम्पल है, तो उसको मैच करना है सी के साथ, सब श्रब के साथ। फिर थर्ड वन तुलसी प्लांट, मैंने आपको बताया था कि तुलसी प्लांट है वो मेडिसिन के लिए यूज़ होता है और वो क्या है, हर्ब। तो थर्ड वन को मैच करना है डी के साथ। Then after watermelon, of course watermelon क्या है, क्रीपर। तो फोर्थ वन को मैच करना है ई के साथ। एंड लास्ट वन ग्रेप्स, जो कि है क्लाइंबर, जिसके स्टेम वीक होते हैं, तो उसको मैच करना है ए के साथ। And after turn the page, page number 90, question B, fill in the blanks with the words given in the boxes. आपको बॉक्स में कुछ वर्ड दिए हैं, उसका यूज करके ब्लैंक को फिल करना है। और वो वर्ड्स कौन-कौन से हैं मैं आपको एक बार वो भी बता देती हूँ। Creepers, trunk, seeds, shrub and trees. Now first one, big and strong plants are called. जो बिग एंड स्ट्रॉन्ग प्लांट होता है उसको हम क्या कहते हैं, ट्रीज। तो फर्स्ट वन में आपको आंसर लिखना है ट्रीज।
फिर second one, rose plant is a dash. Rose plant क्या है? ऑफ कोर्स क्या है? श्रब। तो आपको रोज प्लांट वाले में सेकंड वन में आंसर लिखना है श्रब। फिर third one, most fruits have dash inside them. सारे फ्रूट्स के अंदर क्या होता है? तो सारे फ्रूट्स के अंदर क्या होता है? सीड्स। तो आपको आंसर लिखना है सीड्स। फिर fourth one, the stem of a tree is called a dash. जो ट्री का स्टेम होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं trunk, T R U N K, trunk. Now fifth one, dash grow along the ground. Ground में ग्रो होने वाला क्या होता है? तो ग्राउंड में ग्रो होने वाला होता है creepers. Creepers grow along the ground. Now exercise B is over. Exercise C, give two examples of the following plants. जो प्लांट्स दिए हैं उसके टू टू एग्जाम्पल देने हैं आपको। फर्स्ट वन दिया है trees, second one shrubs, third one herbs, fourth one climbers and fifth one creepers. इसके टू टू एग्जाम्पल आप अपने हिसाब से कोई भी लिख सकते हो। Question D, who am I, मतलब मैं कौन हूँ। उसमें फर्स्ट वन है I grow along the, sorry, I grow under the ground. मैं ग्राउंड के अंदर ग्रो होता हूँ। तो हमें पता ही है ग्राउंड के अंदर कौन ग्रो होता है, रूट। आपको आर तो दिया है, आपको स्पेलिंग में लिखना है आर डबल ओ टी। फिर second one, I carry food and water. मैं फूड एंड वाटर को कैरी करता हूँ। The answer is stem. आपको एस दिया है, आपको लिखना है S T E M. Now third one, I make food for the plant. मैं प्लांट के लिए फूड बनाता हूँ। आपको एक एल दिया है, कौन फूड बनाता है? लीफ। तो आपको पूरा स्पेलिंग लिखना है L E A F. Then after four, I contain seed inside me. मैं सीड को अपने अंदर रखता हूँ, कंटेन करता हूँ। तो ऐसा क्या होता है? फ्रूट। तो आपको लिखना है F R U I T, fruit. And last one, I produce seeds और फ्रूट। मैं सीड्स या फ्रूट बनाता हूँ, प्रोड्यूस करता हूँ। तो ऐसा क्या होता है? F L O W E R, flower.
Done. Now this one chapter is over here. आपको क्या करना है, ये एक्सरसाइज और न्यू वर्ड्स है वो लर्नवेल में से देख के या स्टडी नोट्स में से देख के अपनी ईवीएस की बुक में लिख लेना है। Bye bye everyone, have a nice day.